टॉपिक वाइज क्लास होती है और अभी तक हम लोगों ने 10 चैप्टर लगभग आपके कवर कर लिया है। ये ग्यारहवां चैप्टर है और जो कि आपके हर एक एग्जाम में पूछा जाता है, वो चाहे आपका कोई भी एग्जाम हो। लेखपाल में कम से कम दो क्वेश्चन आपको इस टॉपिक से मिलते हैं। आर ओ आर ओ में दस क्वेश्चन इस टॉपिक से आपके मिलते हैं। फारेस्ट गार्ड में भी क्वेश्चन आपको यहाँ से मिलते हैं, वीडियो एग्जाम में मिलते हैं। मतलब ये एक ऐसा टॉपिक है जहाँ से ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आपके मिलते हैं। दो से तीन क्वेश्चन भी अधिकतर आपको मिलते ही रहते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। गुड इवनिंग, नमस्कार सभी को, जय हिंद सभी को, गुड इवनिंग सभी को, गुड इवनिंग। चलिए आवाज़ मिल पा रही है? एक बार कभी सभी लोग कमेंट कर दीजिएगा और थोड़ा स्पीड में ही रहेंगे क्योंकि ये टॉपिक थोड़ा सा, आवाज़ आ रही है भाई? आवाज़ मिल पा रही है? चलिए तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि जो मुश्किल से प्राप्त हो उसे क्या कहते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन जवाब दीजिएगा कि जो मुश्किल से प्राप्त हो उसे क्या कहते हैं, जो मुश्किल से प्राप्त हो उसे क्या कहेंगे। चलिए जवाब आ रहा है आपका, देखिए ऑप्शन नंबर आपका सी नंबर याद रखिएगा, जो मुश्किल से प्राप्त हो उसे बोलते हैं दुर्लभ। क्या बोलते हैं? दुर्लभ। इसका ऑप्शन नंबर आपका सी नंबर राइट होगा। अगला क्वेश्चन दिया है कि अवसर के अनुरूप बदल जाने वाले को क्या कहा जाता है। चलिए अवसर के अनुरूप बदल जाने वाले को क्या कहा जाता है, जो अवसर के अनुसार बदल जाता है, तो इसे कहते हैं हम लोग अवसरवादी। कौन सा? यहाँ पर आंसर बनेगा आपका डी नंबर है, अवसरवादी कहते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, भूमि के अंदर की जानकारी रखने वाले को क्या कहा जाता है। जो भूमि के अंदर की जानकारी रखता है उसे क्या कहते हैं। थ्री का ऑप्शन कीजिए, क्या हो जाएगा? चलिए भूगर्भवेता, बिल्कुल सही जवाब है। याद रखिएगा कि जो भूमि के अंदर की जानकारी रखता है उसे भूगर्भवेता कहते हैं। इसका ऑप्शन बनेगा आपका ए नंबर आपका हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन आपसे दिया गया है, रात में विचरण करने वाले प्राणी को क्या कहते हैं। रात में विचरण करने वाले प्राणी को क्या कहा जाता है, यहाँ पर फोर का ऑप्शन बताना है। चलिए जो रात में विचरण करता है उसे निशाचर कहते हैं। नोट करिएगा, यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका डी नंबर निशाचर। अगला क्वेश्चन दिया गया है, जो खाने योग्य ना हो, जो खाने योग्य ना हो उसे क्या कहेंगे। चलिए भाई जितने लोग जुड़ गए हैं वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और इस टॉपिक को बहुत ही अच्छे से पढ़िएगा। देखो सरल जरूर होता है लेकिन हर एक एग्जाम में यहां से क्वेश्चन बनते हैं। ठीक है, तो लाइक शेयर सभी लोग दबा के कर दीजिएगा भाई। ठीक है, चलिए जो खाने योग्य ना हो उसे क्या कहेंगे, तो हो जाएगा अखाद्य। कौन सा अखाद्य, मतलब ऑप्शन बनेगा यहां पर आपका ए नंबर हो जाएगा, अखाद्य हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया गया है कि जिसके पास घर ना हो उसे क्या कहेंगे। जिसके पास घर ना हो उसे क्या कहते हैं। जिसके पास घर ना हो उसे बोलते हैं अनिकेत। क्या बोलते हैं? अनिकेत। मतलब ऑप्शन जो है वो आपका बी नंबर इसका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, इंद्रियों को जीत लिया हो जिसने, इंद्रियों को जीत लिया हो जिसने उसे क्या कहते हैं। सेवन का ऑप्शन दीजिएगा। चलिए बताइए इंद्रजीत हो जाएगा या जितेंद्रिय हो जाएगा, क्या बनेगा इसका आंसर। चलिए सेवन का ऑप्शन देना है और सेवन का ऑप्शन देखो सी नंबर आ रहा है और कुछ लोगों ने यहाँ पर डी नंबर आपको दिया गया है। तो देखिए भाई अगर ये पूछता कि इंद्रजीत को जीत लिया है, अर्थात तो यहाँ पर इंद्रजीत जो आपका बोला गया है मेघनाथ को, है ना, लेकिन दिया है इंद्रियों को और इंद्रियों को जब जीत लिया जाए उसे जितेंद्रिय कहते हैं। नोट करिएगा क्योंकि इसमें गलतियां होने के चांस लगभग लगभग आपके होते हैं। तो याद रखिएगा इंद्र को अगर जीत लिया जाए, क्या इंद्र को जीत लिया जाए तो उसे इंद्रजीत कहते हैं, लेकिन अगर इंद्रियों को जीत लिया जाए तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं? जितेंद्री कहते हैं। नोट करिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया गया है कि निम्नलिखित में से विकल्प आपको दिया गया है। कह रहा है जो थोड़ा जानता है उसे क्या कहते हैं? जो थोड़ा जानता है उसे क्या कहते हैं? और याद रखिए जो थोड़ा जानता है उसे कहते हैं अल्पज्ञ। क्या बोलते हैं? अल्पज्ञ। जो बहुत जानता है उसे या सब कुछ जानता है उसे सर्वज्ञ कहते हैं। तो इसका ऑप्शन भी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया है, सही विकल्प का चयन करना है। जो इस लोक की बात है, जो इस लोक की बात है उसे क्या कहेंगे? तो यहाँ पर नाइन का ऑप्शन हो जाएगा सी नंबर लौकिक। याद रखिए जो इस लोक, इस, जो इस लोक की बात हो उसे हम लोग लौकिक कहते हैं, ठीक है। अगला है कि यहाँ पर आदि से अंत तक के लिए, आदि से अंत तक के लिए सही शब्द क्या हो जाएगा? तो देखिए आदि से अंत तक के लिए बोलते हैं अधोपांत। देखिए आपको हमेशा प्रैक्टिस सेट में क्वेश्चन मिल रहे होंगे, तो याद रखिए आदि से अंत तक के लिए अधोपांत होता है, ऑप्शन में आपका भी नंबर है। अगला क्वेश्चन है कि जो सब कुछ जानता है, जो सब कुछ जानता है उसके लिए सही शब्द क्या हो जाएगा? चलिए जो सब कुछ जानता है उसे सर्वज्ञ बोलते हैं, याद रखिए इसका ऑप्शन हो जाएगा आपका भी नंबर है। जो सब कुछ जानता है उसे सर्वज्ञ कहते हैं। अगला क्वेश्चन दिया गया है जानने की इच्छा के लिए एक शब्द, जानने की इच्छा के लिए एक शब्द इनमें से बताना है। बारह नंबर क्या हो जाएगा? चलिए यहाँ पर बताइएगा जानने की इच्छा, अगर जानने की इच्छा बोले तो आपको जवाब देना है यहाँ पर नंबर जिज्ञासा। क्या होती है? जिज्ञासा, इसका ऑप्शन बनेगा यहाँ पर नंबर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है, कह रहा है आपसे उपयुक्त शब्द का चयन करना है। कह रहा है किसी व्यक्ति या वस्तु को ना अपनाना, किसी व्यक्ति या वस्तु को ना अपनाना, इसके लिए क्या हो जाएगा? चलिए इसके बोलते हैं ना बहिष्कार। याद रखिए कि किसी व्यक्ति या वस्तु को ना अपनाना, उसके लिए हम बहिष्कार का प्रयोग करते हैं, तो ऑप्शन बने आपका सी नंबर। अगला क्वेश्चन दिया गया है जो देने योग्य हो कि उसके लिए क्या बोला जाएगा? भाई जो देने योग्य है उसे क्या करें आप दे, यहाँ पर आंसर बनेगा आपका सी नंबर, जो देने योग्य है उसे हम लोग दे कहा जाता है। याद रखिए दान मत बोलिएगा, यहाँ पर बोलिए सी नंबर दे हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, देखो ये टॉपिक सरल भी है और कठिन भी है, अगर आपने अच्छे से नहीं पढ़ा इस टॉपिक को तो गलतियां हो जाएंगी, ठीक है। वैसे अधिकतर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ये आपको घुमा फिरा के एग्जाम में मिल जाते हैं, तो थोड़ा सा ईजी हो जाता है। चलिए कह रहे हैं दूसरों की बातों में दखल देना, दूसरों की बातों में दखल देना, यहाँ पर बताइए क्या हो जाएगा पंद्रह नंबर में। तो पंद्रह का ऑप्शन बनेगा आपका ए नंबर आपका हस्तक्षेप। क्या होता है? हस्तक्षेप, हस्ताक्षेप नहीं लिखिएगा, हस्तक्षेप होता है। और आपको बता दें इस टॉपिक में बहुत क्वेश्चन आपके हैं, ठीक है, क्या है, बहुत क्वेश्चन है, तो आपको यहाँ पर हर एक क्वेश्चन में जो चारों ऑप्शन को लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हर एक क्वेश्चन आपको यहाँ पर आते रहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दूसरों की बातों में दखल देना हस्तक्षेप होता है। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि पृथ्वी, ग्रहों, तारों आदि का स्थान वाक्यांश के लिए उचित आपको बताना है। पृथ्वी, तारे और आपके ग्रहों आदि का स्थान होता है, इसके लिए क्या कहेंगे? तो यहाँ पर आंसर आपका बनेगा सोलह कसी अंतरिक्ष कहते हैं। क्या कहते हैं? अंतरिक्ष, मतलब ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि जिस पर आक्रमण किया गया हो, जिस पर आक्रमण किया गया हो उसे कहते हैं क्या? तो आक्रांत कहते हैं। नोट करिएगा कि जिस पर आक्रमण किया गया हो उसे आक्रांत कहते हैं, ऑप्शन बनेगा आपका ए नंबर। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि अनियमित के लिए उचित वाक्यांश बताना है। अनियमित क्या होता है? अनियमित क्या होता है? तो यहां पर देखिए आपका आंसर बनेगा ए नंबर, जो नियमानुकूल ना हो, जो नियमानुकूल ना हो उसे अनियमित कहते हैं। नोट कर लीजिएगा।
चलिए अगला क्वेश्चन दिया गया है कि सख्य भाव मिश्रित अनुराग को कहते हैं। संख्य भाव मिश्रित अनुराग को क्या कहा जाता है? यहाँ पर उन्नीस नंबर में प्रेम, सम्मान, प्रणय या श्रद्धा। ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन हो जाएगा सी नंबर, प्रणय कहते हैं। सांख्य भाव मिश्रित अनुराग को प्रणय कहा जाता है। ऑप्शन बनेगा आपका सी नंबर। अगला क्वेश्चन दिया गया है खाने की इच्छा, और खाने की इच्छा के लिए क्या कहते हैं? या देखिए खाने की इच्छा बोलते हैं बुभुक्षा। कौन सा? सी वाला हो जाएगा। खाने की इच्छा को बुभुक्षा कहते हैं, ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है सफलता ना मिलने पर दुखी होना। सफलता ना मिलने पर दुखी होना, इसके लिए क्या हो जाएगा? चलिए इक्कीस नंबर में, तो जब सफलता ना मिले और आप दुखी हो जाते हैं तो इसके लिए बोला जाएगा यहाँ पर क्षोभ। क्या कहते हैं? क्षोभ। ऑप्शन क्या बन जाएगा? यहाँ पर बी नंबर आपका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है बिना पलक झपकाए के लिए एक शब्द क्या होगा? बिना पलक झपकाए के लिए एक शब्द इनमें से क्या होगा बाईस नंबर में? तो बाईस का ऑप्शन बनेगा यहाँ पर निर्निमेष। कौन सा भाई? याद रखिए बिना पलक झपकाए के लिए होता है निर्निमेष। कौन सा? ए नंबर इसका राइट हो जाएगा। ठीक है, चलिए यहाँ पर दिया गया है कि प्राणदा के लिए अनेक शब्द क्या हो जाएगा? प्राणदा, प्राणदा के लिए अनेक अर्थ बोला जाता है कि अनेक शब्द क्या होगा। प्राणदा किसे कहते हैं? तो प्राणदा कहा जाता है जो जीवन देने वाली दवा होती है। याद रखिए जीवन देने वाली दवा को हम लोग प्राणदा कहते हैं। ऑप्शन बनेगा आपका ए नंबर इसका राइट हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है जो कम खर्च करता हो, जो कम खर्च करता हो उसे क्या कहते हैं? यहाँ पर 24 का ऑप्शन दीजिएगा। जो कम खर्च करता है उसे क्या कहते हैं? इसे वो कहते हैं मितव्ययी। क्या बोलते हैं? मितव्ययी। ऑप्शन क्या बनेगा? बी नंबर आपका हो जाएगा। ठीक है, कंजूस मत बोलिएगा। ठीक है, कंजूस मत बोलिएगा। यहाँ पर आंसर आपको बताना है, बी नंबर आपका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है प्रज्ञाचक्षु के लिए वाक्यांश बताइए। प्रज्ञाचक्षु के लिए वाक्यांश क्या हो जाएगा? चलिए यहाँ पर प्रज्ञाचक्षु के लिए होता है बुद्धि जिसका नेत्र हो। क्या? बुद्धि जिसका नेत्र हो उसे बोलते हैं प्रज्ञाचक्षु। नोट करिएगा कि बुद्धि जिसका नेत्र हो, जो आपको नहीं आता उसको नोट जरूर कर लीजिएगा। ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा कि प्रज्ञाचक्षु बोलते हैं जिस बुद्धि जिसका नेत्र हो उसे प्रज्ञाचक्षु कहते हैं। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि जिसकी कोई उपमा ना दी जा सके, जिसकी कोई उपमा ना दी जा सके उसे क्या कहेंगे? चलिए 26 का ऑप्शन याद रखिए, जिसकी कोई उपमा न दी जा सके उसे अनुपम कहते हैं। क्या कहते हैं? अनुपम। ऑप्शन बनेगा बी नंबर, अनुपम हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि पैसे से मनुष्य की जीवन जीने की इच्छा बलवती है। मतलब यह दिया गया है जीवन जीने की इच्छा, और जीवन जीने की इच्छा क्या होती है? जीवन जीने की इच्छा बोलते हैं जिजीविषा। जिजीविषा बोलते हैं, याद रखिए जीविका नहीं जिजीविषा, इसका मतलब है कि ऑप्शन क्या बनेगा? सी नंबर इसका राइट हो जाएगा, जिजीविषा हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि जिसका संबंध अध्यात्म से हो, जिसका संबंध अध्यात्म से हो उसे क्या कहेंगे? चलिए 28 को ऑप्शन, जिसका संबंध अध्यात्म से हो उसे कहा जाता है आध्यात्मिक। कौन सा? यहाँ पर जो सी बी नंबर ले दे रहे हैं सभी लोग, बिल्कुल राइट हो जाएगा, आध्यात्मिक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है अपने जीवन पर स्वयं लिखी गई कथा, अपने जीवन पर लिखी गई जो कथा होती है उसे क्या कहेंगे? उनतीस को ऑप्शन बनेगा आपका सी नंबर, आत्मकथा होती है। क्या? आत्मकथा ऑप्शन बनेगा आपका सी नंबर। अगला क्वेश्चन दिया गया है जिसे करना बहुत कठिन हो, जिसे करना बहुत कठिन हो उसे क्या कहेंगे? इसे जवाब दीजिए। तीस नंबर का ऑप्शन क्या हो जाएगा कि जिसे करना बहुत कठिन हो, नोट करिएगा, इसे कहा जाता है, यहां पर आंसर बनेगा आपका डी नंबर दुष्कर। क्या हो जाएगा? तीस नंबर का ऑप्शन बनेगा डी डी नंबर है कि जिसे करना बहुत कठिन उसे दुष्कर कहेंगे डी नंबर। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा है सब कुछ जानने वाला वाक्यांश के लिए बताइए, जो सब कुछ जानता है, सब कुछ जानने वाले को क्या कहेंगे? याद रखिए जो सब कुछ जानता है उसे सर्वज्ञ कहते हैं, इसका ऑप्शन बनेगा आपका सी नंबर है, सर्वज्ञ हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, जो कठिनाई से मिलता है उसके लिए एक शब्द, जो कठिनाई से मिलता है उसके लिए शब्द क्या होगा? तो उसे बोलते हैं दुर्लभ, है ना, बोलते हैं बड़ी दुर्लभ चीज है जो बड़ी आसानी से तो नहीं मिलती है, तो यहाँ पर आंसर आपका हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, दिए गए विकल्पों में से कौन सा विकल्प निशीथ का अर्थ है? यहाँ पर बताइए निशीथ का अर्थ इनमें से क्या हो जाएगा? निशीथ का अर्थ, निशीथ मतलब होता है आधी रात का जो समय होता है, क्या आधी रात के समय को हम निशीथ कहते हैं। यहाँ पर ऑप्शन बनेगा आपका सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, मोक्ष की इच्छा रखने वाला क्या कहलाता है? मोक्ष की इच्छा रखने वाले को क्या कहते हैं? चौंतीस का जवाब दीजिए। तो मोक्ष की इच्छा बोलते हैं मुमुक्षु, क्या बोलते हैं? मुमुक्षु होते हैं। और जानने की इच्छा वाले को जिज्ञासु कहते हैं। तो इसका ऑप्शन बनेगा आपका ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, जो किसी भी, जो किसी भी स्थिति में टाला ना जा सके उसे क्या कहते हैं? चलिए, जो किसी भी स्थिति में टाला ना जा सके उसे क्या कहते हैं भाई? चुनाव कहते हैं क्या? यहाँ पर बताइए क्या हो जाएगा? जो किसी भी स्थिति में टाला नहीं सके अर्थात वो क्या है आपके लिए अनिवार्य है। क्या है वो? अनिवार्य है। इसका मतलब ऑप्शन बनेगा आपका ये नंबर ये हो जाएगा, अनिवार्य हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया है, रात में घूमने वाले के लिए शब्द क्या होगा? रात में घूमने वाले के लिए क्या प्रयोग करेंगे? जो रात में घूमते रहते हैं उसे बोलते हैं निशाचर, मतलब ऑप्शन बनेगा ए नंबर निशाचर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, निष्फल ना होने वाला कहलाता है। निष्फल ना होने वाला कहलाता है, यहाँ पर बताइए क्या हो जाएगा? जो निष्फल ना होने वाला होता है उसे अमोघ बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अमोघ। इसको नोट करिएगा इस क्वेश्चन नंबर को, क्योंकि इसमें गलतियाँ लगभग सब लोगों की आ रही हैं। याद रखिए निष्फल ना होने वाला, ऐसा होता है ना कि ये जो टॉपिक होता है वो आप लोग अपने मन से सोच लेते हैं, है ना, अपने मन से सोच लेते हैं कि निष्फल जो कभी निष्फल नहीं होता अर्थात वो निश्चित सफल होता है, आप लोग अपने मन से बना लेते हैं ना। तो याद रखिए अपने मन से नहीं बनाना है, इसको एक बार पढ़ लेंगे तो हंड्रेड परसेंट याद हो जाएंगे। निष्फल न होने वाले को अमोघ कहा जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि अन्न को पचाने वाली अग्नि कौन सी है? अन्न को पचाने वाली जो अग्नि है वो आपकी कौन सी है? तो देखिए भाई, आपके पेट में होती है जठर ग्रंथियां, और जठर ग्रंथियों से जठर रस निकलता है, तो यही तो पाचन क्रिया करती है। तो ऑप्शन क्या होगा? बी नंबर आपका हो जाएगा। दावा, दानव अर्थात दानव कहाँ होते हैं? तो आपके जंगल में होते हैं, मतलब जंगल में लगने वाली आग को हम लोग बोलते हैं दावानल बोलते हैं, है ना। और आपके बाढ़ आती है समुद्र में, अर्थात समुद्र में लगने वाली आग को बड़वाग्नि कहते हैं। अगला क्वेश्चन दिया गया है, यहाँ पर देखो दिया गया है क्या आपसे देवताओं का उपवन, देवताओं का उपवन, उपवन, और भाई देवताओं का उपवन है तो उसे बोलेंगे नंदन कानन। आपको प्रैक्टिस सेट में क्वेश्चन मिला होगा, आपने सॉल्व किया होगा, हमने कई बार इसे सॉल्व कराया है कि यहाँ पर देवताओं का जो उपवन होता है उसे नंदन कानन कहते हैं, नंदन कानन कहा जाता है, ठीक है। और हमने बता दिया है कि हमारी जो क्लास चलती है आठ बज के पैंतालीस मिनट, अगर आप उस क्लास को नहीं लेते हैं तो वो क्लास जरूर लीजिएगा, क्योंकि हर एक वीडियो से अर्थात जो हम आपको एक वीडियो पढ़ा दें उस वीडियो से कम से कम दो क्वेश्चन आपको हर एक मॉडल पेपर में आपको मिलेंगे ही मिलेंगे इस टॉपिक से, मतलब डेली डेली दो क्वेश्चन आपको मिलने वाले हैं, ठीक है। तो इस कारण से, क्योंकि हमने बताया था पच्चीस पार्ट और पच्चीस पार्ट का गुणा दो करेंगे तो पचास क्वेश्चन हो गए, इसलिए रात आठ बज के पैंतालीस मिनट वाली क्लास जरूर लिया करें, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन दिया है, कह रहा है कानून का रूप देने के लिए प्रस्तुत किया गया प्रस्ताव या मसौदा। कानून का रूप देने के लिए प्रस्तुत किया गया प्रस्ताव या मसौदा उसे क्या कहेंगे? तो यहाँ पर 40 का ऑप्शन आपका बनेगा सी नंबर विधेयक कहते हैं। क्या बोलते हैं इसे? विधेयक कहते हैं। इसका ऑप्शन बनेगा आपका सी नंबर विधेयक कहा जाता है। ठीक है, प्रारूप को प्रारूप ही नहीं कहेंगे, याद रखिए इसका ऑप्शन बनेगा चालीस नंबर में आपका जवाब हो जाएगा सी नंबर। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि जो कहा ना जा सके, जो कहा ना जा सके उसके लिए क्या हो जाएगा? जो कहा ना जा सके उसे कहते हैं अकथनीय। क्या? अकथनीय, मतलब ऑप्शन क्या है यहाँ पर आपका ए हो जाएगा, अकथनीय हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है कान फूकना का अर्थ क्या होता है? आपने देखा होगा भाई कान फूकना, और कान फूकना मतलब क्या होता है? कान फूकना मतलब होता है दीक्षित करना। क्या होता है? दीक्षित करना। अब आप लोग कहोगे चुगली करना, है ना, अब आप लोग कहोगे चुगली करना। या देखिए कान फूकना, इनमें से दीक्षित करना मतलब ऑप्शन बनेगा आपका डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है, कह रहा है आशा से बहुत अधिक शब्द के लिए सब आपको बताना है। आशा से बहुत अधिक, हाँ आपको एक बात बता दें कि एक शब्द के अलग अलग अर्थ निकाले जा सकते हैं, तो आपके ऑप्शन के अनुसार आपको निकाला भी जा सकता है। ऐसा नहीं है कि एक शब्द के कई अर्थ ना निकल सके, निकल सकते हैं, लेकिन आपको ऑप्शन को अनुसार में देखना पड़ेगा। ठीक है, चलिए दीक्षित मतलब क्या ना होता है ना, बोलते हैं ना कि पहले के लोग जंगल में जाया करते थे और इसके बाद अपने जो गुरु होते थे अपने शिष्य को दीक्षित करते थे, अर्थात उनको शिक्षा देते थे। ठीक है, मतलब इस प्रकार से दीक्षित किया गया। आशा से बहुत अधिक मतलब आपका आंसर तैंतालीस का ऑप्शन क्या बनेगा? डी हो जाएगा आशातीत। आशा से बहुत अधिक आशातीत हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन दिया गया है कि जिसकी पत्नी मर गई हो उसको क्या कहते हैं? जिसकी पत्नी मर गई हो उसे क्या कहेंगे? तो भैया उसे कहेंगे विधुर। क्या कहेंगे? विधुर। ऑप्शन बनेगा आपका बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है युयुत्स का अर्थ क्या होता है? चलिए युयुत्स, युयुत्स किसे कहते हैं बताइए। 45 नंबर में युयुत्स मतलब होता है युद्ध करने का इच्छुक। क्या? युद्ध करने का इच्छुक को बोलते हैं युयुत्स बोलते हैं। ऑप्शन बनेगा आपका ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया है जिसकी पूर्व से कोई आशा ना हो, जिसकी पूर्व से कोई आशा ना हो, इसके लिए शब्द क्या होगा? छियालीस नंबर में, और छियालीस की अगर हम बात करते हैं तो ऑप्शन बनेगा सी नंबर अप्रत्याशित होता है। बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है अप्रत्याशित। अगला क्वेश्चन दिया है उपत्यका का अर्थ क्या होता है? बताइएगा उपत्यका क्या होता है? आपने जहां पर पढ़ा होगा वहां पर इस क्वेश्चन को जरूर बताया गया है। उपत्यका मतलब होता क्या है कि पर्वत के पास की भूमि होती है। क्या? पर्वत के पास की भूमि होती है, याद रखिए उपत्यका। ठीक है, और जो अधित्यका होती है वो शिखर पर अर्थात पर्वत के शिखर पर जो भूमि होती है, तो यहाँ पर उपत्यका होता है पर्वत के पास की भूमि कहते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि धूर्तों, धूतों अर्थात जीवों द्वारा होने वाला दुख, ये बताइए धूतों अर्थात जीवों द्वारा, जीवों द्वारा होने वाला जो दुख होता है इसके लिए क्या कहेंगे? तो इसके लिए कहा जाता है अधिभौतिक। इसे नोट करिएगा कि धूतों अर्थात जीवों द्वारा होने वाला जो दुख होता है उसे अधिभौतिक कहते हैं। इसका आंसर बनेगा ए नंबर, अधिभौतिक बनता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन दिया गया है कि अपना मतलब निकालने वाले के लिए क्या कहेंगे? जो अपना मतलब निकालता है उसे क्या कहेंगे? उनचास नंबर में, उनचास का ऑप्शन क्या हो जाएगा? यहाँ पर हो जाएगा आपका कौन सा भाई?
उनचास का मतलब होता है जो अपना मतलब निकाले उसे कहते हैं स्वार्थी। क्या कहते हैं? स्वार्थी। जैसे बहुत स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो सिर्फ अपना मतलब ही साधते हैं। भाई यूट्यूब जब से आया तो बहुत लोग होते हैं अपना मतलब साधते हैं। क्यों? क्योंकि भैया उनको फ्री क्लासें मिल जाती हैं तो उनको लाइक शेयर करने से भी मतलब नहीं होता है, उनसे कहने पर भी वो लोग लाइक शेयर नहीं करते हैं। तो इसका मतलब है कि ये कहीं ना कहीं उनसे कमजोर नहीं है, मतलब अपना मतलब निकालते हैं। दुनिया में सबसे ज़्यादा स्वार्थी देखा जाए स्टूडेंट हो गया है जब से यूट्यूब आया है, वो कि भाई किसी दूसरे की मेहनत नहीं समझने लगा है, वो स्वार्थी हो गया है। ठीक है, तो लाइक शेयर कर दिया करें, यहाँ पर आंसर आपका बी हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन दिया गया है, कह रहे अभ्यंतर का सही अर्थ इनमें से क्या है? अभ्यंतर का सही अर्थ इनमें से क्या होगा पचास नंबर में? तो आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर है, किसी भी वस्तु का भीतरी भाग। ठीक है, अभ्यंतर मतलब अंदर होता है, मतलब वही हुआ कि किसी भी वस्तु का भीतरी भाग, ऑप्शन बनेगा आपका बी नंबर। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि जीने की इच्छा के लिए एक शब्द आपको बताना है। जीने की इच्छा आप बताइए, जो जीने की इच्छा रखता है उसे कहेंगे जिजीविषा। क्या बोलेंगे? जिजीविषा। लेकिन जो जानने की इच्छा होता है उसे जिज्ञासु कहेंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन दिया गया है, वह कवि जो तत्काल कविता करने में कुशल हो, इसको बहुत बार आपने पढ़ा होगा कि वह कवि जो तत्काल कविता करने में कुशल हो उसे क्या कहेंगे? तो बावन का ऑप्शन बनेगा ए नंबर आशु कवि। क्या कहेंगे? आशु कवि कहेंगे। मतलब ऑप्शन जो बनेगा वो आपका बनेगा ए नंबर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि जो अपने स्थान या स्थिति से अलग ना किया जा सके, जो अपने स्थान या स्थिति से अलग ना किया जा सके उसे क्या कहेंगे? तो इसे कहेंगे अच्युत। क्या कहेंगे? अच्युत कहेंगे। इसका ऑप्शन है आपका सी नंबर, है ना। ये सभी क्वेश्चन हमने आपको पढ़ाया है, आपको याद आ गया, आ गया होगा कि ये शब्द को भी हमने पढ़ाया था और भी हमने जो भी बताया है लगभग सब चीज आपको कराया है। अगला है कि जो ज्ञात इतिहास से पहले का हो, जो ज्ञात इतिहास से पहले हो, अर्थात जैसे जितना इतिहास हमको पता है इसके पहले का, अर्थात जो ज्ञात इतिहास से पहले का हो उसे क्या कहेंगे? तो चौवन का ऑप्शन बनेगा ए नंबर, प्राग ऐतिहासिक कहते हैं उसे। क्या कहते हैं? प्राग ऐतिहासिक कहते हैं। नोट करिएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, जो स्त्री के वशीभूत हो, इसके लिए शब्द आपको बताना है, जो स्त्री के वशीभूत होता है उसको, उसको क्या कहा जाता है? यहाँ पर जवाब दीजिए पचपन नंबर में, इसका आंसर क्या हो जाएगा? और इसका जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। ठीक है, यहाँ पर टेस्ट पेपर खत्म नहीं हुआ है, इसका जवाब आपको देना है, क्योंकि और क्वेश्चन हम आपको कल कराएँगे, लेकिन उससे पहले कुछ जो आपके क्वेश्चन है जिनको आपको पढ़ना उचित है, क्योंकि ये क्वेश्चन आपको बार बार मिलने वाले हैं। ठीक है, यहाँ पर देखो दिया है मरने की इच्छा, देखिए नोट करते जाइएगा, जो नहीं आता स्क्रीनशॉट लेते रहेगा। कह रहे हैं मरने की इच्छा होती है, जिसको बोलते हैं ना मरने की इच्छा, तो मरने की इच्छा होती है मुर्मुर्षा। क्या होती है? मुर्मुर्षा होती है, ठीक है ना। लेकिन मरने की इच्छा रखने वाला क्या, देखो सब कुछ पॉइंट में अंतर मिलेगा, हर एक पॉइंट में अंतर मिलेगा छोटा छोटा। मरने की इच्छा रखता है तो उसे मुर्मुर्षा कहते हैं, लेकिन मरने की इच्छा रखने वाला, रखने वाला जोड़ दिया तो मुर्मुर्ष हो जाएगा। क्या हो जाएगा? मुर्मुर्ष। अब दोनों के एक साथ लिखिए, देखिए यहाँ पर मुर्मुर्षा है और यहाँ पर मुर्मुर्षु है, अंतर समझ में आ गया ना? सभी को आंसर समझ में आ गया ना? मुर्मुर्षु और आपका मुर्मुर्षा अंतर क्या है? रखने वाला है या मरणासन अवस्था होता है, मुर्मुर्षु कहते हैं। दोनों को एक साथ नोट करिए। अगला दिया है तैरने की इच्छा, तो तैरने की इच्छा बोलते हैं तीर्तीर्षा। क्या बोलते हैं? तीर्तीर्षा। लेकिन अगर तैरने की इच्छा रखने वाला लगा दे तो क्या बोलते हैं? इसे तीर्तीर्षु बोलते हैं। क्या? तीर्तीर्षु बोलते हैं। तो नोट करिएगा, इसमें से तीर्तीर्षा और तीर्तीर्षु क्या होता है, अब साथ में सामने मिल रहा होगा अंतर। अगला दिया गया है खाने की इच्छा, और जो खाने की इच्छा रखता है उसे बुभुक्षा कहते हैं, लेकिन जो खाने की इच्छा रखने वाला होता है उसे बुभुक्षु कहते हैं। क्या कहते हैं? बुभुक्षु कहते हैं। अभी आपको रट जाएगा। दोनों में अंतर एक साथ अगर मिल रहा है तो आंसर आपको पता चल जाएगा कि होता क्या है। गलतियाँ यहीं से होती हैं और गलतियाँ कहीं से नहीं होती, गलतियाँ यहीं से होती हैं। और जो भी बच्चा अगर इस टॉपिक को ना पढ़े, इतनी बारीक वाले पॉइंट को ना पढ़े, वह महामूर्ख होगा। ये समझिएगा, अगर इस टॉपिक को ना पढ़े, क्योंकि भाई टेस्ट लगा रहा है, लेकिन अगर इस क्वेश्चन को नहीं पढ़ता इस प्रकार से, वो महामूर्ख कहलाएगा आज के अगर वीडियो में, याद रखिएगा। चलिए यहाँ पर देखो दिया है, पीने की इच्छा अगर बात करते हैं, पीने की इच्छा होता है पिपासा होता है, ठीक है, पिपासा। लेकिन पीने की इच्छा रखने वाले को बोलते हैं पिपासु, अर्थात ये हुआ रखने वाले में छोटा ओ की मात्रा आपको देखने को मिल रही है, छोटा ओ की मात्रा दिख रही है, ठीक है। अगला है जानने की इच्छा, तो जिज्ञासा होता है, अर्थात इच्छा वाले में क्या हो गया, यहाँ पर बड़ा सा है, लेकिन रखने वाला अर्थात जानने की इच्छा रखने वाले को जिज्ञासु कहते हैं। क्या? जिज्ञासु कहते हैं। अगला युद्ध करने की इच्छा, जो युद्ध करने की इच्छा होता है उसे युद्धसा कहते हैं, लेकिन युद्ध की इच्छा रखने वाला है तो युद्ध कहते हैं, ठीक है। अगला दिया गया है कि मोक्ष पाने की इच्छा, मोक्ष पाने की इच्छा होता है मुमुक्षा, लेकिन मोक्ष की इच्छा रखने वाले को मुमुक्षु कहते हैं, मुमुक्षु कहते हैं। अगला दिया गया किसी वस्तु को पाने की तीव्र उत्कृष्ट या गहरी इच्छा, इसे बोलते हैं अभीप्सा। क्या बोलते हैं? अभीप्सा बोलते हैं। लेकिन किसी वस्तु पाने की तीव्र, क्या कह रहा है, किसी वस्तु को पाने की तीव्र उत्कृष्ट गहरी इच्छा रखने वाले को, और रखने वाला अगर आ गया है तो उसे बोलते हैं अभीप्स। क्या बोलते हैं? अभीप्स कहते हैं। अगला देखो दिया गया है, कह रहा है सांसारिक वस्तुओं को, सांसारिक वस्तुओं को प्राप्त करने की इच्छा, इसे बोलते हैं ऐषणा। क्या बोलते हैं? ऐषणा। लेकिन जिंदा रहने की इच्छा को बोलते हैं जिजीविषा बोलते हैं, ठीक है। अगला बताइए, कह रहे हैं धूतों अर्थात जीवों द्वारा होने वाला दुख। अभी आपने देखा था, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मिला था कि धूतों अर्थात जीवों द्वारा होने वाला दुख होता है, उसे बोलते हैं आधिभौतिक। क्या बोलते हैं? आधिभौतिक बोलते हैं। लेकिन धन की इच्छा रखने वाले को क्या कहेंगे? देखिए धन की इच्छा रखने वाले को बोलते हैं धनेच्छु। क्या बोलते हैं? धनेच्छु। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि भोजन करने की इच्छा, भोजन करने की इच्छा बोलते हैं। यहाँ पर देखिए क्या दिया गया है, भोजन करने की इच्छा जो होती है उसे क्या कहते हैं? यहाँ पर देखो भोजन करने की इच्छा होती है जिघत्सा। क्या होती है? जिघत्सा होती है, जिघत्सा। और अगला है पाने की इच्छा वाले को बोलते हैं लिप्सा। क्या बोलते हैं? लिप्सा बोलते हैं, ठीक है। अगला दिया गया है करने की इच्छा, इसी को बोलते हैं चिकित्सा बोलते हैं। क्या बोलते हैं? चिकित्सा बोलते हैं। और विजय, किसी पर विजय प्राप्त करने की इच्छा क्या बोलते हैं? जिगीषु बोलते हैं। क्या बोलते हैं? जिगीषु बोलते हैं, है ना। यहाँ पर आपका हो गया। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है, आप देखिए यहाँ पर कुछ पॉइंट आपसे ये पूछा जाता है। यहाँ पर जो आपका दिया गया है, आपका ये पूरब है, ये आपका उत्तर है, ये पश्चिम है और आपका दक्षिण है। तो कभी-कभी आपने देखा होगा कि क्वेश्चन पूछा जाता है पूरब और दक्षिण के जो आपका होता है उसे क्या कहते हैं, तो पूरब और दक्षिण वाले को अग्नि कहते हैं, उत्तर और पूरब को ईशान कहते हैं और उत्तर पश्चिम को वायव्य कहते हैं, ठीक है, और आपके दक्षिण और पश्चिम को नैऋत्य कहते हैं। तो इसको भी आप इसी प्रकार से स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है। यहाँ पर देखो अगला क्वेश्चन जो कि स्त्री से संबंधित बहुत क्वेश्चन मिलते हैं, स्त्री से संबंधित क्वेश्चन आपको मिलेंगे। अब देख लीजिए हर एक क्वेश्चन में अंतर क्या होता है, क्योंकि गलतियाँ हमने बताया इसी प्रकार से होती हैं, क्योंकि अधूरा ज्ञान होगा तो गलतियां हुआ स्वाभाविक ही गलतियां आपकी होंगी। अब आपको यहाँ पर आपको इससे मिलेंगे, ठीक है। चलिए, यहाँ पर हिंदी की क्लास चल रही है, करंट अफेयर की नहीं चल रही है, है ना। कुछ लोग इतने महान होते हैं जो लोग आज की करंट अफेयर पूछने लगेंगे। आज नहीं, मान लो दो तीन दिन हो गया जिनका अभी अपडेट आया था, है ना। मतलब क्वेश्चन आया था कि इसरो के अध्यक्ष चेंज हो गए हैं, तो भैया पढ़ाई कर रहे हैं हिंदी की, बातें कर रहे हैं करंट अफेयर की, सारा दिन करंट अफेयर, सुबह उठते हैं छह बजे से तो करंट अफेयर, रात तक होते हैं तो करंट अफेयर करते रहते हैं। अरे हिंदी में पढ़ रहे हो तो कम से कम हिंदी तो पढ़ लो, सबको पता है कि नहीं अपडेट हो गया है, अभी दो दिन पहले अपडेट हुआ है, किसी को पता होगा किसी को नहीं पता होगा, इतना तो समझ में आता ही होगा, है कि नहीं। कहोगे बेइज्जती कर देते हो सर जी हमारी, क्या किया जाए, करना पड़ता है। चलिए, स्त्री से संबंधित प्रमुख वाक्यांश बताइएगा। यहां पर कह रहा है कि <laughs> चलिए यहां पर कह रहा है वीर पुत्र को जन्म देने वाली स्त्री, बताइएगा भाई। यहां पर देखो दिया गया है, कह रहा है कि वीर पुत्र को जन्म देने वाली स्त्री को क्या कहते हैं, तो इसे बोलते हैं वीर प्रसु। क्या कहते हैं, वीर प्रसु होती है, ठीक है। और अगर ये पूछे कि वह पुरुष जिसकी पत्नी साथ हो, वह पुरुष जिसकी पत्नी साथ हो उसे बोलते हैं सा पत्नी। क्या बोलते हैं, सा पत्नी कहते हैं। अगला, जिस पुरुष की पत्नी साथ ना हो उसे विपत्नी कहते हैं। क्या, विपत्नी कहते हैं। और किसी के वियोग में दुखी व्यक्ति हो तो उसे क्या कहेंगे, जो किसी के वियोग में अगर दुखी व्यक्ति है उसे कहेंगे वियोगी कहेंगे, याद रखिएगा। और जिस स्त्री के पुत्र पति दोनों हो उसे क्या कहेंगे, तो याद रखिएगा कि जिस स्त्री के पुत्र पुत्र और पति दोनों उसे बोलते हैं पुरंध्री। क्या कहते हैं, पुरंध्री कहते हैं, याद रखिएगा। और अगला है कि प्रिय वचन बोलने वाली स्त्री को क्या कहते हैं, याद रखिए प्रिय वचन बोलने वाली स्त्री को बोलते हैं मृदुभाषिणी। क्या बोलते हैं, मृदुभाषिणी कहते हैं। अगला है वह पुरुष जिसकी पत्नी जीवित हो उसे बोलते हैं सधुर। क्या, वह पुरुष जिसकी पत्नी जीवित हो उसे सधुर कहते हैं। और पूछा जाए कि वह पुरुष जिसकी पत्नी मर गई हो उसे क्या कहेंगे, उसे कहेंगे विधुर कहेंगे। क्या कहेंगे उसे, विधुर कहेंगे, ठीक है। अगला आपसे दिया गया है कि अपने पति से प्रेम करने वाली पत्नी या नायिका उसे क्या बोलते हैं, जो अपने पति से प्रेम करती हो पत्नी या नायिका उसे बोलते हैं स्वकीया। क्या बोलते हैं, स्वकीया बोलते हैं। अगला आपसे दिया गया है कि जिस स्त्री पर पति, जिस स्त्री का पति जीवित हो या पति युक्त स्त्री है उसे सधवा कहते हैं। क्या कहते हैं, सधवा कहते हैं, ठीक है। चलिए, और अगला आपसे दिया गया है, कह रहा है यहां पर देखो दिया गया अगला कि वह स्त्री जिसका पति मर गया हो उसे क्या बोलते हैं, विधवा बोलते हैं। पति को छोड़कर दूसरे से प्यार करने वाली स्त्री को क्या कहते हैं भाई, पति को छोड़कर दूसरे से प्यार करने वाली स्त्री को क्या बोलते हैं, परकिया बोलते हैं। क्या बोलते हैं, परकिया बोलते हैं। अगला है वह स्त्री नायिका पत्नी जिसका पति परदेश में हो या चला गया हो उसे बोलते हैं प्रेषित, मतलब चला गया, प्रेषित पति का, ठीक है। अगला आपसे दिया गया है कि वह नायिका जो अपने पति के परदेश में होने का कारण दुख हो, है ना, यहां पर दिया है वह नायिका जिसके अपने पति के परदेश में होने के कारण दुखी है तो उसे क्या कहेंगे, उसे बोले विरह विदग्धा। क्या बोलेंगे, विरह विदग्धा ये बोलते हैं, तो इसका हो जाएगा। अगला है जिस स्त्री या नायिका या पत्नी का पति परदेश से आने वाला हो और आने वाला होता है उसे क्या कहते हैं, यहां पर बोलते हैं आगमसित पति का, ठीक है, आगमसित पति का होता है।
अगला दिया गया है कि जिस स्त्री या पत्नी का पति प्रदेश जाने वाला हो, देखो दिया है कि जिस स्त्री या पति, पत्नी का पति प्रदेश जाने वाला हो उसे बोलते हैं प्रवास पतिका बोल देते हैं। अगला है वह स्त्री जिसका पति प्रदेश से वापस लौटा हो उसे आगत पतिका कहते हैं। वह स्त्री जिसके पति ने त्याग दिया हो, है ना, वह स्त्री जिसके पति ने त्याग दिया हो उसे क्या कहते हैं भाई? सीता कहते हैं क्या? इन्हें कहते हैं परित्यक्ता। क्या बोलते हैं? परित्यक्ता बोलते हैं। और अगला है वह स्त्री जिसकी कोई संतान ना हो उसे बांझ कहते हैं और इसको तत्सम में वंध्या कहते हैं। ठीक है, इसको हम बांझ कहते हैं और तत्सम में वंध्या कहते हैं। अगला दिया गया है वह स्त्री जिसका अभी अभी विवाह हुआ उसे बोलते हैं नवोढ़ा या बोल देते हैं नववधु। क्या बोलते हैं? नववधु हो जाता है। अगला दिया गया है बहुत पढ़ी लिखी स्त्री नहीं होनी चाहिए, है ना, अरे मतलब ये नहीं लिखा है, लिखा है बहुत पढ़ी लिखी स्त्री, तो ये हो जाएगा बहुशिक्षिता। क्या हो जाएगा? बहुशिक्षिता हो जाएगा। ठीक है, अगला दिया गया है, कह रहा है 12 से 16 वर्ष की आयु की लड़की को बोलते हैं किशोरी। याद रखिए 12 से 16 वर्ष की आयु की जो लड़की होती है उसे किशोरी कहते हैं। अगला है नई ब्याही बहू, नई ब्याही बहू को क्या कहते हैं? नववधु बोलते हैं, नववधु बोलते हैं। अगला है 1 से 10 वर्ष तक की लड़की जो होती है उसे कन्या बोलते हैं, नोट कर लीजिएगा। ठीक है भाई, किशोरी किसे कहते हैं? जो 12 वर्ष से 16 वर्ष हो उसे किशोरी कहेंगे, और जो 1 से 10 वर्ष हो उसे हम लोग कन्या कहेंगे। ठीक है, और जिस लड़की की शादी नहीं हुई हो उसे कुमारी बोलना, क्या कुमारी बोलना, ठीक है, उसको औरत मत बोल देना कि वो औरत थी। भाई जिसकी शादी नहीं हुई है उसको औरत मत बोलना, क्योंकि औरत तभी बोला जाता है जिस दिन उसकी शादी हो जाती है। पंडित जी कहते हैं कि आज से तुम औरत हो गई हो, ये पंडित जी खुद बोलते हैं। ठीक है, जब क्या होते हैं, भंवरे चल रही होती हैं, भंवरे एक भंवर दुई भंवर, तब बोला जाता है। ठीक है, अगला दिया गया है, कह रहा है जो स्त्री कविता रचती हो, जो स्त्री कविता रचती हो उसे बोलते हैं कवित्री कहते हैं, और जिस स्त्री का भाग्य अच्छा हो उसे बोलते हैं सुभागा। क्या बोलते हैं? सुभागा, उसे सुभगा। अगला है जिस स्त्री का भाग्य खराब हो उसे बोलते हैं क्या? दुर्भाग्य बोलते हैं। ठीक है, अगला है कि जिस स्त्री के एक ही संतान हो उसे क्या बोलते हैं? तो जिस स्त्री की एक ही संतान हो उसे बोलते हैं काकबंध्या। क्या बोलते हैं? काकबंध्या बोलते हैं। और अगला दिया गया है कि जिस व्यक्ति में संसार के प्रति मोह ना रहा हो, इसको दो बार वीडियो देख लीजिएगा, सब आपको क्लियर हो जाएगा। जिस व्यक्ति में संसार के प्रति मोह ना रहा उसे बोलते हैं वीतरागी। क्या बोलते हैं? वीतरागी। आप देखे होंगे बहुत स्टूडेंट होते हैं जो मर जाते हैं, पढ़ाई नहीं करते, मतलब पढ़ाई क्या होता है, रिजल्ट नहीं आता, तो इस वजह से। तो वही दिया गया है कि जिस व्यक्ति में अब संसार के प्रति मोह ना रहा हो, तो आप देखते हैं ऐसी स्थिति कब होती है, जब व्यक्ति अपने, अपने उस जगह नहीं पहुंच पाता है जहां पर उसका स्थान होना चाहिए। जैसे पढ़ने लिखने वाले बच्चे तैयारी करते रहते हैं, लेकिन अगर नौकरी नहीं मिलती है, बहुत लोग होते हैं सुसाइड कर लेते हैं, है ना। बहुत लोग लड़के ऐसे होते हैं जिनकी, जिनका ब्रेकअप हो जाता है, वो दुख नहीं सहन कर पाते हैं और इसके बाद सीधा सीधा भगवान राम को प्यारे हो जाते हैं। तो क्या होता है, उनके अंदर कोई मोह नहीं रह जाता है। तो जिस व्यक्ति में संसार के प्रति मोह ना रहा हो उसे बोलते हैं वीर गति बोलते हैं, वीर, वीतरागी बोलते हैं। क्या? वीतरागी बोलते हैं। अगला दिया गया है, कह रहा है वह कन्या जिसके विवाह का वचन दिया गया हो, वह कन्या जिसके साथ विवाह का वचन दिया हो उसे बोलते हैं वाग्दत्ता। क्या बोलते हैं? वाग्दत्ता। अगला है कि हंस के समान चलने वाली और हंस के समान चलने वाली होती है हंसगामिनी। क्या होता है? हंसगामिनी होता है। अगला है मधुर वचन बोलने वाली स्त्री को क्या बोलते हैं? प्रियंवदा बोलते हैं। क्या? प्रियंवदा बोलते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है, कह रहे हैं हाथनी के समान चलने वाली स्त्री, हथनी के समान चलने वाली स्त्री क्या बोलते हैं? गजगामिनी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? गजगामिनी। अब ऐसा मत बोल ली कोई स्त्री बोल दोगे, अगर मान लो चल भी रही है, मोटी भी है, तो उसको हाथी मत बोल देना कि हाथनी जा रही है, ठीक है। यहाँ पर देखिए कि हाथनी की तरह मतलब बड़े आराम से बोलते ना, बड़े आराम से चलती, क्योंकि क्या होता है, बोलते हैं ना, कहावत होती है कि हाथी चलता जाता है कुत्ता भौंकते रहते हैं। ऐसे लड़की होती है उसको चलती रहती है, उनसे कोई मतलब नहीं है क्या हो रहा है नहीं है, तो इसका मतलब ये है, इसका मतलब नहीं है कि हाथी हो गई है और चल रही है, ठीक है। तो याद रखिए कि हथनी की तरह के समान चलने वाली स्त्री बोलते हैं गजगामिनी कहते हैं, ठीक है, जिसका अगल बगल से कोई इफेक्ट नहीं होता है, चाहे कुछ भी बकते रहें, ठीक है। अगला दिया गया है, कह रहा से मयूर की तरह सुंदर आंखों वाली, मयूर की तरह सुंदर आंखों वाली बोलते हैं मयूराक्षी। क्या बोलते हैं? मयूराक्षी बोलते हैं। लेकिन मछली की तरह सुंदर आंखों वाली को यहाँ पर मीनाक्षी कहते हैं। क्या बोलते हैं? मीनाक्षी बोलते हैं। अब मयूर वाले में आप देखते होंगे कि इतना बड़ा कजरा लगा देती है, थोड़ी इतना लंबा कजरा लगा लेती है ना, तो इतना लंबा बड़ा अच्छा दिखने लगता है। तो मयूर की भी तरह होता है, लंबा सा लगा करता है कि काजल लगाए हैं। तो याद रखिए वही है कि मयूर की तरह सुंदर आंखों वाली को मयूराक्षी और मछली की तरह सुंदर वालों को मीनाक्षी कहते हैं। और मृग की तरह सुंदर आंखों वाली को बोलते हैं मृग नैनी, है ना। क्या बोलते हैं? मृग नैनी, क्योंकि मृग की जो आंखें होती हैं वो बहुत बड़ी बड़ी होती हैं। याद रखिए मृग की आंखें होती हैं वो बहुत बड़ी बड़ी होती हैं, तो उसे बोलते हैं मृग नैनी कहते हैं, ठीक है। अगला है वह स्त्री अर्थात पत्नी जिसका पति एवं पुत्र दोनों ही ना हो उसे बोलते हैं अवीरा। क्या बोलते हैं? अवीरा बोलते हैं। और अगला है कि मनमाना आचरण करने वाली स्त्री, मनमाना आचरण करने वाली स्त्री बोलते हैं अवीरा। देखो दोनों ही हो गया है, यहाँ पर दोनों चीज बोला गया है, जो ऑप्शन के अनुसार हो उसको आप लगाइएगा कि मनमाना आचरण करने वाली स्त्री को अवीरा कहेंगे और वह स्त्री पत्नी जिसका पति एवं पुत्र दोनों ही ना हो, जब दोनों ही नहीं होते हैं तो इसका मतलब वही होता है कि मनमानी करेंगे, अपने मनमानी करेंगे, ठीक है, तो होता है अवीरा होता है, ठीक है। तो ये आपका रहा जो आपका टॉपिक था, मतलब ये टॉपिक खत्म नहीं हुआ है क्योंकि हमने सिर्फ दो ही चीज बताया, इच्छाओं पर आधारित प्रश्न बताया है और महिलाओं पर आधारित प्रश्न बताया है। और स्टार्टिंग में हमने 60 आपके प्रश्न ऑब्जेक्टिव सॉल्व भी करवाया है। याद रखिएगा कि हमने यहाँ पर 30 मिनट की क्लास में लगभग 33-35 मिनट की क्लास में 60 प्रश्न सॉल्व करवाया है। इसके बाद 60 क्वेश्चन वन लाइनर हमने लगभग लगभग पढ़ा भी दिया है, तो इनको इग्नोर मत करिएगा, इनको दो बार पढ़ दीजिएगा क्योंकि इसके पहले जो हमने पढ़ाया है उसको दो बार आप लोग जरूर करिएगा। बुभुक्षा क्या होता है, विभुक्षु क्या होता है, ये सब अंतर आप। चलिए धन्यवाद, जय हिंद।